चलिए और अब बात कर लेते हैं कोरोना की। झारखंड विधानसभा अध्यक्ष रविंद्रनाथ महतो कोरोना पॉजिटिव हो गए हैं। शनिवार को जांच रिपोर्ट में उनके कोरोना वायरस से संक्रमित होने की पुष्टि हुई। स्पीकर Ranchi के रिम्स में इलाज के लिए भर्ती हो गए हैं। उन्हें तमाम सुरक्षात्मक उपायों के साथ पेइंग वार्ड में रखा गया है। लोहरदगा से लोकसभा सदस्य सुदर्शन भगत भी कोरोना संक्रमित पाए गए हैं। सुदर्शन भगत Ranchi में ही होम आइसोलेशन में हैं। सुदर्शन भगत के एक एक सुरक्षाकर्मी और चालक भी संक्रमित मिले हैं। तो एक बार फिर से कोरोना वायरस सक्रिय हो गया है। झारखंड में शनिवार को 236 संक्रमित मरीज मिले हैं। Ranchi और धनबाद में एक एक कोरोना पॉजिटिव की मौत हो गई है। झारखंड में एक बार फिर से कोरोना वायरस एक्टिव हो गया है। स्पीकर रविंद्रनाथ महतो पॉजिटिव हो गए हैं, कोरोना पॉजिटिव। वहीं लोहरदगा सांसद सुदर्शन भगत भी कोरोना पॉजिटिव हो गए हैं। सांसद सुदर्शन भगत के सुरक्षाकर्मी, चालक ये भी कोरोना पॉजिटिव हुए हैं। और इधर जमशेदपुर के होटल में चार और विदेशी कोरोना पॉजिटिव पाए गए हैं। इस तरह से झारखंड में शनिवार को कुल 236 नए मामले सामने आए हैं कोरोना संक्रमण के। Ranchi और धनबाद में एक एक कोरोना संक्रमित मरीज की मौत हो गई। एक बार फिर से एक्टिव होता हुआ कोरोना वायरस, और इसलिए बार बार ये बातें कही जा रही हैं कि जब तक दवाई नहीं तब तक ढिलाई नहीं। वैक्सीनेशन में अभी थोड़ा वक्त है, हालांकि बहुत जल्दी ये शुरुआत हो जाएगी इसकी। प्रधानमंत्री ने ये फैसला भी लिया है, लेकिन इसके पहले देखिए थोड़ी सी भी चूक हो रही है, थोड़ी सी भी सतर्कता जहां घट रही है वहां पर कोरोना का अटैक नजर आ रहा है। और इसी कड़ी में देखिए झारखंड में और 236 नए मरीज मिले हैं। हमारे साथ इस वक्त सहयोगी अजय लाल जुड़ रहे हैं, सीधे उनका रुख कर लेते हैं Ranchi से। अजय, देखिए बार बार ये स्लोगन इसलिए दिया गया है ताकि इन मामलों से बचा सके, बचा जा सके कि जब तक दवाई नहीं तब तक ढिलाई नहीं। वैक्सीनेशन में अभी भी वक्त है, लेकिन वैक्सीनेशन आने से पहले और आने तक भी लोगों को उन तमाम उपायों को, अभी भी उन गाइडलाइंस को फॉलो करना बेहद जरूरी है।
बिल्कुल आरती, आपने बिल्कुल सही कहा है। देखिए, सावधानी अब जीवन में अपनाना होगा, इसे अपने हैबिट में शामिल करने होंगे।
जी।
यह बात मानकर चलिए तमाम लोगों के लिए, चाहे वो कोरोना संक्रमित हुए हों या नहीं हुए हों।
हम्म।
और दूसरी बात यह भी कि जो मेडिकल रिसर्च हुआ है कोरोना के टीका को लेकर, उसके बारे में एक्सपर्ट ये कह रहे हैं कि टीका लगाने के 24 दिनों बाद उसका असर शुरू होगा।
हम्म।
तो कोई यह व्यक्ति यह ना समझ ले कि कोरोना का टीका यदि आने वाले दिनों में उन्हें लगता है तो वो पूरी तरह से एंटी कोरोना बॉडी उनका हो जाएगा, कहीं भी जाएंगे कोरोना का अटैक नहीं होगा। देखिए, ये सावधानी है, प्रिकॉशन है।
इसे लेकर यह नहीं माना जाना चाहिए कि यदि आपके शरीर में कोरोना का वैक्सीनेशन का डोज आ चुका है तो पूरी तरह से आप लैक्सिटी बरतें, लापरवाही बरतें और पूरी तरह से जो कोरोना का इफेक्ट है वो आपको संक्रमित नहीं करेगा, यह मानकर फिलहाल नहीं चलना चाहिए।
हम्म।
क्योंकि जो अहमदाबाद में रिसर्च हुआ था, एक व्यक्ति को ट्रायल बेसिस पे कोरोना का टीका दिया गया, बावजूद वो तीन दिन बाद कोरोना संक्रमित हो गए। फिर मेडिकल रिसर्च टीम टीम की टीम ने कहा कि 24 दिनों बाद से उसका असर शुरू होगा।
हम्म।
तो यह मानकर भी चलिए कि 16 फरवरी 18 जनवरी, माफ कीजिएगा 16 जनवरी से या फिर 18 जनवरी से वैक्सीनेशन की शुरुआत होती भी है तो 24 दिन और आप मानकर चलेंगे, इसका मतलब होगा कि लगभग में 5-6 फरवरी के आसपास।
जी,
तो इस बीच में यह पूरी तरह से सावधानी तमाम लोगों को बरतनी होगी। और जैसा कि लगातार रिसर्च के लोग या फिर मेडिकल एक्सपर्ट टीम के लोग लगातार ये कह रहे हैं कि यह मानकर आप मत चलिए कि कोरोना खत्म हो गया है, आपको उससे अब बचना नहीं है।
हम्म।
जो सावधानी आप बरत रहे थे वो सावधानी आपको अब नहीं अपनाना, ऐसा मानकर नहीं चलना है।
बिल्कुल अजय देखिए, अजय देखिए, मसला सिर्फ ये नहीं है कि सतर्कता वहीं तक बरतनी है कि अगर आप वैक्सीनेशन आपका हो गया है, आपने वैक्सीन ले लिया है तो उसके बाद आप 24 डेज का वेट करें, मसला यही नहीं खत्म होता है।
तो तमाम लोगों को चूंकि
मसला ये भी है कि पहले फेज में सिर्फ और सिर्फ 3 करोड़ लोग हैं और देश की आबादी लोगों को पता है, ऐसे में आप तक वैक्सीन पहुंचते पहुंचते कितना वक्त लगेगा ये सब जहन में रखना होगा और इन चीजों को लेकर केयरफुल अभी रहना होगा। प्रिकॉशंस पहले से ज्यादा लेने की जरूरत है क्योंकि कोरोना के सेकेंड स्ट्रेन की जो बात हो रही है, कहीं अगर उसकी चपेट में आ गया कोई भी शख्स तो फिर बहुत मुश्किल होगी।
बिल्कुल आरती, आपने बिल्कुल सही कहा कि पहले फेज में तीन करोड़ के आसपास लोगों को टीका लगाए जाने की जो प्लानिंग है भारत सरकार की, केंद्र सरकार की।
जी।
उसके बाद झारखंड की बात करेंगे तो कौन से फेज में किसे पहले टीका दिया जाएगा, क्या ऐसे व्यक्ति जो कि मेडिकल का मेडिकल कार्ड से जुड़े हुए हैं उन्हें दिया जाएगा या फिर लैब टेक्नीशियन है उन्हें दिया जाएगा, तो ये तमाम तरह की अभी चीज़ें सामने आएगी।
हम्म हम्म।
तो ये आपने बिल्कुल सही कहा कि हम और आप तक पहुंचते पहुंचते ये हो सकता है कि छः सात महीने का वक्त लग जाए। तो इसका मतलब यह भी है कि तब तो और भी सावधानी बरतने की जरूरत है।
बिल्कुल। हम्म।
और एक चीज़ और आपने बिल्कुल सही कहा कि सिर्फ ये नहीं है कि आपने टीका लगा लिया आप पूरी तरह से कोरोना से मुक्त हो गए कोई भी व्यक्ति, सावधानी अब भी उसकी जरूरत है, अन्यथा झारखंड में जिस प्रकार से फिर से एक बार से नए केस मिलने शुरू हो गए हैं वो ये बतलाता है कि कहीं ना कहीं एक बार फिर से लोग लैक्सिटी बरतना शुरू कर रहे हैं।
जी। हम्म।
और एक और चीज आरती, कोरोना संक्रमित व्यक्ति को ही पता चलता है कि कितनी बड़ी आफत बनकर आई है उसके सामने।
जी।
पूरी तरह से अब बिल्कुल देखिए घर में भी हैं तो पूरी तरह से आइसोलेशन में आपको रहना है, आपके आ, आपका रूम अलग होगा। क्या ऐसे लोग जिनकी कैपेसिटी दो, तीन, चार, पाँच कमरे में रहने वाले आम परिवार, इतनी इतना संभव नहीं है कि यदि कोरोना संक्रमित वो हो जाते हैं तो अपने आप को चौदह दिन, इक्कीस दिन आइसोलेट करके रहे।
हम्म हम्म।
तो मसला फिर आता है कि तो करें क्या, मतलब वही है, सावधानी आप बरतें जितना संभव हो। ये नहीं कहा जा रहा है कि आप 24 आवर्स मास्क पहन कर रहे, 24 आवर्स आप हाथ।
जी जी। अजय, और बिल्कुल बिल्कुल अजय, और इसलिए देखिए, ये आप देखिए कि पूरी दुनिया ने कितना कुछ गवाया है कोरोना की वजह से, और हमने अगर देश की बात करें तो झारखंड ने बहुत हद तक कामयाबी पाई, बहुत जल्दी इस पर कंट्रोल किया और काफी जितनी कम क्षति हो सकती थी इससे वो देखने को मिले। राज्य सरकार की जरूर सराहना करनी होगी, लेकिन इन सब के बीच जो अब नए मामले सामने आ रहे हैं वो सिर्फ और सिर्फ लापरवाही के नतीजे हैं, जिससे अब लोगों को बचने की बेहद जरूरत होगी।
बिल्कुल आरती, देखिए मैं भी जब आपसे बात कर रहा हूं तो मैंने इस वक्त मास्क इसलिए नहीं लगाया है कि मेरे आसपास किसी प्रकार की कोई गैदरिंग नहीं है।
जी।
हमारे सहयोगी कैमरा पर्सन भी हमसे पाँच फीट की दूरी पर है।
हम्म।
अन्यथा मैं मास्क रखता हूं हमेशा। जैसे ही दो तीन लोगों से मुझे बात करनी होती है या फिर उन ग्रुप में जाना होता है, सबसे पहले मैं मास्क पहनता हूं और एक छोटी सी हंड्रेड एम एल का सैनिटाइजर भी पास में रखता हूं।
हम्म। हम्म। हम्म।
मतलब यह है कि सावधानी आपने जो पिछले 2020 में मार्च, अप्रैल, मई, जून, जुलाई का महीना यदि लोग याद करेंगे तो कितनी सावधानी लोग बरत रहे थे। यदि सब्जी खरीदने भी जाते थे तो दूरी बना कर जाते थे। कई दुकानों में हमने देखा था कि राउंड सर्किल हुआ करता था। प्लीज उन सावधानियों को अब भी अपनाने की जरूरत है, अन्यथा 258 केस मिले हैं।
हम्म हम्म।
यदि ये दौर आगे भी जारी रहा तो 258 को आप पाँच से गुना कर दे तो पूरा थाउजेंड में चला जाता है। ये पूरी तरह से चेन सिस्टम है कोरोना का जो संक्रमण है।
जी, जी। हम्म।
इसलिए आपने बिल्कुल सही कहा कि सावधानी अब भी जितनी हद तक हो, जितनी आपसे संभव हो। बार बार मैं कह रहा हूं कि 24 घंटे आपको मास्क नहीं लगा रखना है। यदि आप अकेले कहीं बैठे हैं, कमरे में बैठे हैं, कोई ऐसी जगह बैठे हैं दफ्तर में जहां पर कि आप आस, आपके आसपास चार पांच लोग नहीं है, वहां पे मास्क ना लगाए तो भी काम चलेगा।
हम्म।
लेकिन जैसे ही आप ग्रुप में जाएं, कोई खरीदारी करने जाए, किसी शॉप में जाए, कोई भीड़ भाड़ वाले मार्केट में जाए, तो अपने पास मास्क जरूर रखें। जैसा कि मैं कह रहा हूं कि चूंकि मेरे आसपास कोई भी व्यक्ति मौजूद नहीं है, जैसे ही कुछ लोग आएंगे पहले सबसे पहले मैं मास्क का प्रयोग करूंगा।
जी। हम्म हम्म।
तो यही सावधानी बरतने के लिए कहा जा रहा है और ऐसी कोई बहुत बड़ी बात नहीं है कि सावधानी आप बरतेंगे तो आपकी प्रतिष्ठा में कोई कमी आ जाएगी।
चलिए। हम्म।
आरती।
बिल्कुल अजय, तो यही बात लगातार News11 Bharat भी कह रहा है, प्रशासन भी ये कहता आ रहा है कि अगर कोरोना से बचना है तो सिर्फ सतर्कता बरतें, ख्याल रखें अपना और दूसरों का भी। आप सतर्क रहेंगे तो कोरोना आप तक नहीं पहुंचेगा और आप दूसरों के लिए कैरियर नहीं बनेंगे। बहुत बहुत शुक्रिया अजय तमाम जानकारी के लिए। तो झारखंड में एक बार फिर से कोरोना केसेस एक्टिव हो गए हैं। शनिवार का दिन देखिए, दो, दो तीस केसेस नए सामने आए हैं। इसमें जमशेदपुर में चार विदेशी भी हैं और अगर Ranchi की बात करें तो स्पीकर भी हैं, स्पीकर और लोहरदगा सांसद भी कोरोना पॉजिटिव पाए गए हैं। ये मामले बताते हैं कि जरा सी लापरवाही हुई नहीं कि आप कोरोना की चपेट में होंगे, इसलिए अभी भी वक्त है, दवाई जब तक नहीं तब तक कोई ढिलाई नहीं, ख्याल रखिए अपना।